नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ अक्षता विकल। राजस्थान विधानसभा चुनाव के बीच बीजेपी ने नहीं सहेगा राजस्थान अभियान शुरू किया। इस अभियान के बैनर सड़कों पर लगाए गए। अब इन्हीं बैनर में से एक बैनर को लेकर बवाल खड़ा हो गया। दरअसल बीजेपी ने 19,000 से अधिक किसानों की जमीन नीलाम होने का हवाला देकर एक पोस्टर जारी किया था। अब इस पोस्टर को लेकर सियासत गर्म हो गई है। बता दें कि बीजेपी के अभियान वाले पोस्टर पर जिस किसान की फोटो का इस्तेमाल किया गया है, उस किसान ने बीजेपी के इस पोस्टर को लेकर अपनी आपत्ति जताई है। किसान ने बीजेपी पर खुद को बदनाम करने का आरोप लगाया है। किसान ने कहा कि मुझ पर ना तो कोई कर्जा है, ना ही मेरी कोई ज़मीन नीलाम हुई है। वहीं उसकी फ़ोटो का बिना इजाज़त के इस्तेमाल किया गया है। क्या है पूरा मामला, आपको बताते हैं कि दरअसल बीजेपी की ओर से नहीं सहेगा राजस्थान के तहत पूरे प्रदेश में प्रदर्शन किए गए। इस दौरान भाजपा की ओर से किसानों की ज़मीन नीलाम होने को लेकर एक बैनर जारी किया गया था। इसमें किसान की फोटो लगी हुई थी, साथ में इस बैनर पर लिखा था उन्नीस हजार से अधिक किसानों की ज़मीन नीलाम, नहीं सहेगा राजस्थान। आपको बता दें कि ये जो बैनर फोटो पर इस्तेमाल किया गया है वो जैसलमेर के रिखिया की ठाणी के किसान माधुराम जयपाल की है। इनकी उम्र सत्तर साल है और ताज्जुब की बात यह है कि किसान माधुराम को पता ही नहीं है कि उसकी फ़ोटो का इस्तेमाल किस जगह किया गया। वहीं बीजेपी के नहीं सहेगा राजस्थान अभियान के तहत ये बैनर काफ़ी सुर्खियों में रहा, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इस बैनर पर लगी फ़ोटो वाले किसान माधुराम को इस बात की भनक तक नहीं है कि उसकी फ़ोटो पूरे राजस्थान के बैनरों पर लगी गई है। इस दौरान उनके गांव का एक युवक, जिसने जयपुर में माधुराम की फ़ोटो जयपुर के कई स्थानों पर लगे बैनरों पर देखी, इसको लेकर वो चौंक गया। उसने उस बैनर की फ़ोटो खींचकर गांव के एक व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करी। इसके बाद इस मामले का माधुराम के बेटे को पता लगा। वहीं बैनर पर अपनी पिता की फ़ोटो देखकर माधुराम का बेटा भी चौंक गया। वहीं पोस्टर के बारे में उसने अपने पिता को जानकारी दी। इस पर माधुराम ने कहा कि मेरी कोई ज़मीन कुर्क नहीं हुई, ना मेरे पर कोई कर्जा है। बीजेपी मेरी फ़ोटो को बिना वजह लगाकर बदनाम करने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा कि मैं बीजेपी वालों को नहीं जानता, मैंने कोई लोन नहीं लिया है, मैंने केसीसी ज़रूर ली है। किसान ने आपत्ति जताई कि जब मैंने लोन नहीं लिया तो मेरा फ़ोटो कैसे छाप दिया। उन्होंने कहा कि उनके पास 200 बीघा ज़मीन है और कोई कर्जा नहीं है।
माधुराम ने अपनी फोटो को बेवजह पोस्टर पर लगाने को लेकर नाराजगी व्यक्त की। इसके बाद माधुराम भाजपा के नेताओं के पास पहुंचा, जहां उसने बैनर पर लगी अपनी फोटो को गलत बताते हुए कहा कि ना तो मेरी ज़मीन कर्ज में है, ना ही मेरी ज़मीन नीलाम हुई है। इसके बावजूद बीजेपी क्यों बैनर पर मेरी फोटो लगा रही है? इस पर बीजेपी के नेता अपना पल्ला झाड़ते हुए कह रहे हैं कि यह पोस्टर स्टेट लेवल पर बनवाया गया है, इसके कारण हमें जानकारी नहीं कि ये फोटो कैसे लगी। इस मामले में माधुराम का कहना है कि बैनर पर लगी फोटो धोखे से ली गई है। वहीं दो महीने पहले कुछ लोग फसल खराब की रिपोर्ट बनाने के लिए आए थे, उनके पास बड़े-बड़े कैमरे थे। उन्होंने कहा कि हम फसल खराब होने पर रिपोर्ट बना रहे हैं, इसके आधार पर सरकार क्लेम देगी। उन लोगों ने रिपोर्ट बनाने के लिए मेरी फ़ोटो ली थी। उन्होंने आशंका जताई कि संभव ये है कि ये फ़ोटो उस समय की हो। उस दौरान माधुराम और उसके बेटों ने कहा कि बीजेपी की ओर से लगाया गया ये बैनर के कारण उनकी बदनामी हो रही है। ऐसे में वह अपील करते हैं कि बीजेपी उनकी फ़ोटो अपने बैनरों से हटाए। फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। देखते रहें इंडिया न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म।